का अभिगोपन यानी कि Underwriting. Underwriting को हिंदी में क्या बोलते हैं? अभिगोपन। क्या होता है अभिगोपन, क्या होता है Underwriting? हाँ, share को इशू करना हमने सीखा, डिबेंचर्स को भी इशू करना हमने सीखा। अभी हम Underwriting क्या होती है वो समझते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जो मैं अभी बोलने वाला हूं उसको बहुत अच्छे से सुनना है, एकदम ध्यान से, एकदम ध्यान से सुनोगे तो समझ आएगा, ठीक है। हाँ, एग्जाम पर्पज से इंपॉर्टेंट है ये, एग्जाम में आता है, ओके। इससे पहले आपने नहीं पढ़ा होगा, ओके। देखिए क्या है, ध्यान से सुनना बच्चा। जैसे कंपनी जो होती है वो share इशू करती है, और share कैसे इशू करती है उसका प्रोसीजर हमको पता है, है ना। कोई भी कंपनी अगर पब्लिक में share इशू करती है तो पहले प्रोस्पेक्टस निकालती है। प्रोस्पेक्टस मतलब प्रविवरण, है ना, एक एडवर्टाइजमेंट देती है। फिर जिन जिन लोगों को खरीदना होता है वो कंपनी में अप्लाई करते हैं और एप्लीकेशन मनी पे करते हैं। फिर कई बार कंपनी के पास में ओवर सब्सक्रिप्शन हो जाता है, बहुत ज्यादा एप्लीकेशन आ जाती है, तो Pro rata table बना देते हैं। कई बार कंपनी के पास अंडर सब्सक्रिप्शन हो जाता है। अंडर सब्सक्रिप्शन यानी कि न्यून अभिदान, यानी कि share इशू करने चाहते हैं ज्यादा, एप्लीकेशन आ गई कम। मान लेते हैं share इशू करने चाहते हैं एक लाख, एप्लीकेशन आ गई एक लाख से कम, इसको अंडर सब्सक्रिप्शन बोलते हैं। तो इस केस में हम मिनिमम सब्सक्रिप्शन चेक करते हैं, न्यूनतम अभिदान, और उसके अनुसार कम से कम नाइन्टी परसेंट एप्लीकेशन आनी जरूरी है। जितने share इशू करना चाहते हैं, एक लाख share इशू करना चाहते हैं तो नब्बे हजार एप्लीकेशन आनी जरूरी है। उससे ज्यादा आए तो बढ़िया है, कम से कम इतनी आनी चाहिए। अगर नाइन्टी परसेंट मिनिमम सब्सक्रिप्शन की कंडीशन पूरी नहीं होती है जो कि सेबी ने दी है, तो फिर कोई भी कंपनी share इशू नहीं कर सकती। लेकिन debenture में ऐसा कुछ भी नहीं है। तो सिंपल सा प्रोसीजर है, कोई भी कंपनी debenture या शेयर्स जब इशू करती है तो प्रोस्पेक्टस इशू करती है, न्यूज़पेपर में जानकारी देती है, जिन लोगों को खरीदना होता है वो एप्लीकेशन मनी के साथ में आवेदन कर लेते हैं, अप्लाई कर देते हैं। कंपनी उनसे अलॉटमेंट मांगती है, share अलॉट कर देती है, फिर फर्स्ट कॉल फाइनल कॉल वगैरह मांगती है और share और debenture लोगों के पास पहुंच जाते हैं। लेकिन यहां पर share और debenture के केस में एक चीज आपने देखी, खास करके अगर शेयर्स की बात करूं तो अगर कोई कंपनी है वो शेयर्स इशू करना चाहती है, एक लाख share इशू करना चाहती है, लेकिन उसको डर है कि हो सकता है कि मिनिमम सब्सक्रिप्शन भी प्राप्त ना हो, कि हो सकता है कि एक लाख share इशू करना चाहते हैं और मिनिमम सब्सक्रिप्शन के हिसाब से नब्बे परसेंट एप्लीकेशन आनी जरूरी है, यानी कि नाइन्टी थाउजेंड एप्लीकेशन आनी जरूरी है, और उसे थोड़ा सा लग रहा है डर कि अगर नब्बे परसेंट से कम एप्लीकेशन आ गई तो, तो कंपनी share इशू ही नहीं कर पाएगी, यानी कि कंपनी के पास फंड आएगा ही नहीं।
कंपनी को डर है कि मेरे share पूरे इशू नहीं हो पाएंगे, मुझे एक लाख share इशू करने हैं, दस रुपए का एक है, दस लाख रुपए की कैपिटल की जरूरत है, फंड की जरूरत है, पैसों की जरूरत है। फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं बता रहा हूं कि एक लाख share इशू करेंगे, एक दस रुपए का है तो दस लाख रुपए आएंगे ना, चाहे share इशू करने से आए debenture से आए, और कंपनी को दस लाख रुपए की जरूरत होगी, इसलिए कंपनी इतने share इशू कर रही है। अब अगर यहां से आठ लाख रुपए आए, सात ही आए, चार ही आए, तीन ही आए, तो अगर share से है तो, तो कर ही नहीं पाएगी, और debenture है तो इतने कम पैसे का क्या करेगी कंपनी। तो इस समस्या का समाधान जो है वो है ये Underwriting of shares, यानी कि आप अपने शेयर्स को अंडरराइट कर दो। अब ये अंडरराइट क्या होता है, अभिगोपन कर लो, तो बताता हूं। फर्स्ट जो तरीका था उसमें कंपनी क्या करती थी, डायरेक्ट, ये कंपनी है और ये डायरेक्ट share इशू कहां कर रही थी, पब्लिक में। अभी ये क्या करेगी कंपनी जो है वो पब्लिक में share इशू नहीं कर रही है, ये कंपनी जो है चली गई एक पर्सन के पास, एक हो सकते हैं, दो हो सकते हैं, तीन हो सकते हैं, चार हो सकते हैं, है ना। मान लेते हैं ये दो जने हैं और इनका नाम मैं रख देता हूं अंडरराइटर। ये कौन होते हैं, अंडरराइटर, अभिगोपक, अभिगोपक होते हैं, इनको बोलते हैं अभिगोपक। कंपनी इनके पास जाती है और इन, ये इनका काम ही है जो मैं आगे बताने वाला हूं। ये share मार्केट के अच्छे खासे जानकार होते हैं और इनके पास काफी नॉलेज होता है और इनके कहने पर ये आपके share इशू करवा देंगे पब्लिक में। लोगों को भी इनके ऊपर हो ट्रस्ट होगा, विश्वास होगा कि ये कोई भी गलत कंपनी नहीं बताएंगे। तो कंपनी इनके पास चली जाती है और इनको बोलती है कि ऐसा करो भैया, हमारी ये share इशू कराने पब्लिक में एक लाख, ये बोलते गारंटी करवा देंगे, गारंटी देते हैं सीधी, करवा देंगे। अगर कंपनी बोले अगर लोगों ने नहीं खरीदे तो, तो कि जितने कम पड़ेंगे हम खरीद लेंगे। मान लेते हैं एक लाख share इशू करना, कर, करना चाहती है कंपनी और इन्होंने जो है बोला करवा देंगे और पब्लिक ने जो है अस्सी हजार share ही खरीदे, तो बाकी के जो बीस हजार है वो ये बोल रहे हैं हम खरीद लेंगे, टेंशन मत लो, एक भी share इशू नहीं हुआ तो भी हम पूरे खरीद लेंगे, गारंटी देते हैं तुम्हारे share इशू हो जाएंगे। तो मिनिमम सब्सक्रिप्शन वाला मामला ही खत्म हो गया, डर ही खत्म हो गया। तो कंपनी बिंदास share इशू कर देती, बोलती थी सीधा ये लो भाई साहब अंडरराइटर्स हमारे share इशू करवा दो। अंडरराइटर बोलेंगे ठीक है हम पब्लिक में इशू करवा देंगे। अंडरराइटर क्या करते हैं, पब्लिक में share इशू करवा देते। मान लेते हैं कंपनी ने बोला कि एक लाख share इशू कराने, ये पब्लिक में मान लेते हैं एटी फाइव थाउजेंड share issue करवा पाए पब्लिक में, अब कितने नहीं करवा पाए, पंद्रह हजार, हाँ वो खुद खरीद लेंगे, खुद ही बाय कर लेंगे पंद्रह हजार। तो कंपनी तो सेफ हो गई ना, मिनिमम सब्सक्रिप्शन वगैरह की समस्या ही खत्म हो गई, तो कंपनी की बहुत बड़ी प्रॉब्लम खत्म हो गई। लेकिन ये ऐसा क्यों करेंगे? कोई बंदा कोई फ्री में काम करता है क्या? धर्मशाला खोल रखी है क्या कोई भी आओ कंपनी हम तुम्हारे share इशू करवा देंगे? नहीं, ये इस काम के बदले लेते हैं कमीशन। क्या लेते हैं? कंपनी को इन्हें क्या देना पड़ेगा? कमीशन देना पड़ेगा। उस कमीशन को बोलते हैं underwriting commission. Underwriting commission, अभिगोपक कमीशन, अभिगोपन कमीशन। तो एक जिम्मेदारी ले रही है, जिम्मेदारी ले रहे हैं कि तुम्हारे share इशू करवा देंगे, अगर नहीं होंगे तो हम खुद खरीद लेंगे, जितने कम पड़ेंगे वो तुम्हारे share इशू हो जाएँगे, लेकिन इसके बदले में हमको क्या चाहिए? कमीशन, और कंपनी इनको कमीशन देगी। आया समझ में कॉन्सेप्ट? तो फिर मैं कमीशन के बारे में बात करूँ, इसकी रेट्स के बारे में थोड़ी बात करूँ, बताइए। ओके ओके, चलिए बढ़िया। ये जो underwriting commission है, सबसे पहले देखना, ये जो कमीशन बोला ना मैंने underwriting commission, ये अंडरराइटर में और ब्रोकर में फर्क होता है। आप अंडरराइटर को यानी कि अभिगोपक को दलाल मत समझ लेना। ब्रोकर में और अंडरराइटर में क्या होता है, फर्क होता है। अगर आप किसी ब्रोकर के पास जाए, कंपनी अगर किसी ब्रोकर के पास चली जाएगी ना, तो ब्रोकर ये बोलेगा कि ठीक है share इशू करवा देंगे, अभिगोपक भी ये बोलेगा, अंडरराइटर भी ये बोलेगा कि ठीक है share इशू करवा देंगे। लेकिन अगर share इशू नहीं हो पाए तो ब्रोकर खुद नहीं खरीदेगा, वो तो, वो तो केवल ब्रोकरेज लेगा जितने इशू कराए हैं, बाकी जितने नहीं हो पाए वो कंपनी जाने, कंपनी के काम जाने, उसको ब्रोकर से, ब्रोकर को उस चीज से कोई मतलब नहीं। लेकिन अंडरराइटर अलग, वो share इशू करवाएगा और अगर नहीं हो पाए तो खुद खरीदेगा जितने कम पड़ रहे हैं। तो दोनों अलग है, तो ब्रोकर और अंडरराइटर ये दोनों चीजें अलग है। अंडरराइटर रेस्पो-, अंडरराइटर जो होता है, अभिगोपक जो होता है, वो रेस्पॉन्सिबिलिटी लेता है, दायित्व लेता है। रेट ऑफ कमीशन, और सभी लोगों को उसी की पालना करनी होती है। कोई भी अपनी मर्जी से, कोई भी ब्रोकर अपनी मर्जी से कोई भी रेट कमीशन की डिसाइड नहीं कर सकता। स्टॉक एक्सचेंज डिवीजन ने नाइनटीन सेवेंटी, अ, 1985 के अंदर डिसाइड करी थी। ये रेट ऑफ डिवीजन कब डिसाइड करी थी? अ, रेट ऑफ कमीशन 1985 के अंदर, और तभी से ये अप्लाई होती है। अब ये रेट क्या है मैं बता देता हूं।
सबसे पहले दो चीजें होगी, कुछ पैसा कुछ लोग क्या करेंगे, अंडरराइटर के पास अप्लाई करेंगे share खरीदने के लिए, कुछ लोग डायरेक्ट कंपनी में अप्लाई कर देंगे, पब्लिक में बहुत सारी पब्लिक है, कुछ को पता चला प्रॉस्पेक्टस पढ़ा, पढ़ा डायरेक्ट कंपनी में अप्लाई कर दिया, कुछ लोगों ने अंडरराइटर के पास अप्लाई कर दिया, ठीक है। तो एक तो money received by underwriter, underwriter के पास जितना पैसा आएगा है ना, और मनी रिसीव्ड फ्रॉम पब्लिक, एक जो डायरेक्ट कंपनी के पास कहां से पैसा आएगा, पब्लिक से। तो इन दोनों की underwriting commission की रेट अलग-अलग होगी। जो इक्विटी share होते हैं उसको इशू करवा रहे हो आप इक्विटी शेयर्स को, तो ये जो रेट है ये 2.5% और यहां पर भी 2.5%, जितने शेयर्स हैं उसका ढाई ढाई परसेंट आपका कमीशन मिलेगा। और अगर प्रेफरेंस share है, प्रीफरेंस share, अगर प्रेफरेंस share इशू करवा रहे हो आप Underwriting के थ्रू, तो आपको देखना पड़ेगा कि कैपिटल कितनी है। अगर कैपिटल जो है वो है, कैपिटल जो है वो है up to 5 lakh rupees, up to 5 lakh, 5 lakh तक, या फिर more than 5 lakh, more than 5 lakh, 5 lakh तक तो है यहां पर 2.5% और 1.5% इस केस में, और उससे ज्यादा है तो यहां है कैपिटल ज्यादा है तो 2% और 1%। ये कमीशन की रेट है, ये फिक्स रहेगी। अपन को अधिकतर इनको रट्टे मारने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हमको क्वेश्चन के अंदर ही दे रखा होगा कि कितना कमीशन पे करना है। ओके, ठीक है। अब आता है हमारा नेक्स्ट, वो है अंडरराइटर की लायबिलिटी ज्ञात करना, पता करना कि Underwriting की, अंडरराइटर की लायबिलिटी कितनी है, यानी कि वो खुद कितने खरीदेगा। क्या पता करना कि वो खुद कितने खरीदेगा। ओके, तो इसको मैं एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन से आपको सॉल्व कराता हूं, तो आपके लिए भी बेहतर रहेगा और मेरे लिए भी। तो आइए करते हैं, ये क्वेश्चन मैं ले लेता हूं यहां पर, उससे मैं आपको ये सॉल्व कर दूंगा। हम कैलकुलेट करेंगे अंडरराइटर की लायबिलिटी, देखो कैसे करेंगे, समझना।
क्या लिखा हुआ है? हिंदी में भी लिखा हुआ ऊपर, नीचे हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है। ऑन फर्स्ट जनवरी, फर्स्ट जनवरी 2016, 1 जनवरी 2016 को Govind limited issue a prospectus. Govind limited ने, गोविंद लिमिटेड कंपनी है, उसने प्रोस्पेक्टस इशू किया। प्रोस्पेक्टस मतलब प्रविवरण, ठीक है। और उसमें बताया कि वो 1 लाख इक्विटी share इशू करना चाहती है। कितने share इशू करना चाहती है? 1 लाख इक्विटी share. एक share कितने रुपए का है वो क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ है, सिर्फ इतना दिया हुआ है कि 1 लाख इक्विटी share इशू करना चाहती है। ओके, लेकिन कंपनी को डर था क्या पता 1 लाख इक्विटी share के लिए एप्लीकेशन पूरी नहीं आ पाई तो, तो कंपनी ने क्या किया, whole the issue was underwritten as follows. पूरा का पूरा इशू जो है अंडरराइटर कर दिया, अभी गोपको को दे दिया, अंडरराइटर को दे दिया कि तुम करवाओ इशू। और अंडरराइटर भी कितने अपॉइंट किए, एक करा राम, राम ने क्या बोला, मैं 40,000 share इशू करवा दूंगा। एक है कृष्णा, उसने बोला मैं 30,000 share इशू करवा दूंगा, तो 40 और 30 कितने हो गए, 70। ओके, शिव है, उसने बोला 20,000 share इशू करवा दूंगा, तो 70 और 20 कितने हो गए, 90। एंड एक ब्रह्मा है, उसने बोला मैं 10,000 share इशू करवा दूंगा, तो 90 और 10 कितने हो गए, 1 लाख। तो राम 40,000 share इशू करवा देंगे, गारंटी ले ली। कृष्णा ने बोला 30,000 share की गारंटी लेता हूं, शिव ने बोला 20,000 की और ब्रह्मा ने बोला 10,000 की, टोटल 1 लाख share इशू करवाने की गारंटी इन चारों ने मिलकर ले ली और चारों के चारों अंडरराइटर है। ओके, तो अब मैं पहले यहां पर नीचे स्टेटमेंट बनवाता हूं, उसके बाद में हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। आपको एक बनाना पड़ेगा इसके लिए statement of, statement of showing underwriters liability. कैसे बनाते हैं तो देखिए इस तरीके से। कितने जने हैं, 4 जने हैं ना, थोड़ा और आगे बना देता हूं। Underwriter showing, statement showing underwriters liability. हम्म, ठीक। अब ये चारों के कॉलम बना दिए, 4 जने हैं तो 4 बनाए, 2 पार्टी होती तो 2 बनाती, जितने अंडरराइटर उतने कॉलम, ठीक है। और ऊपर क्या लिखना है, statement showing underwriter लायबिलिटी। भाई ये खुद कितने कितने खरीदेंगे वो कैलकुलेट कर रहे हैं। क्या अगर पूरे के पूरे एप्लीकेशन आ गई पब्लिक से तो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, पूरी एप्लीकेशन नहीं आई तो इनको भी खुद खरीदने पड़ेंगे। तो वही कैलकुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं कि इनकी कोई खुद खरीदने की लायबिलिटी है या नहीं। यहां आ जाएगा पर्टिकुलर, यहां आ जाएगा सबसे पहले कौन थे, राम जी, फिर कृष्णा, फिर शिव और फिर ब्रह्मा। ठीक है, सबसे पहले हम लिखेंगे ग्रॉस लायबिलिटी, इन्होंने लायबिलिटी ली कितनी, जो इन्होंने टोटल लायबिलिटी उठाई है, बीड़ा उठाया है share इशू करवाने का, उसको बोलते हैं ग्रॉस लायबिलिटी। कितना कितना, जहां तक मुझे याद है इसने कितना चालीस हजार, राम जी ने बोला मैं चालीस हजार share इशू करा दूंगा, कृष्ण जी ने बोला मैं तीस हजार करवा दूंगा, इन्होंने बोला था बीस हजार, हाँ, और ब्रह्मा जी ने बोला मैं दस हजार। और आप इन सबकी टोटल करेंगे तो कितनी आ जाएगी, एक लाख। ओके, अब इसमें से क्या लेस करना वो ध्यान से समझना। इसमें से लेस करना है सबसे पहले अनमार्क्ड एप्लीकेशन। अब ये आपके लिए बिल्कुल नई चीज है, अनमार्क्ड एप्लीकेशन। अभी मैं समझाऊंगा क्या आएगा। फिर जो आएगा ये लेस करना है, ठीक है। फिर जो आएगा उसमें से यहां जो अमाउंट आएगा उसमें से आपको लेस करना है मार्क्ड एप्लीकेशन, मार्क्ड एप्लीकेशन। और उसके बाद आपके सामने जो आएगी वो आएगी नेट लायबिलिटी, जो हम कैलकुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन सबसे पहले आपके लिए ये जानना जरूरी है कि मार्क्ड एप्लीकेशन क्या है और अनमार्क क्या है। तो पहले ये समझाता हूं। देखिए, एप्लीकेशन जो रिसीव्ड होती है वो दो तरीके की होती है। ये पब्लिक है, ठीक है, ये पब्लिक है, समझना, बहुत सारी पब्लिक है, मैं तो यहां कुछ बना रहा हूं, पब्लिक तो बहुत होती है, ठीक है। और यहां पर दो चीजें हैं इस बार जो इनको share इशू कर रहे हैं, एक कंपनी और एक है वो अंडरराइटर्स। हमारे केस में राम जी, कृष्ण जी, शिव जी और ब्रह्मा जी। कुछ लोग क्या करते हैं, जिनको भी पब्लिक के अंदर, ये पब्लिक है, इनमें जिनको भी कंपनी के शेयर्स खरीदने हैं वो कहां अप्लाई कर देते हैं। मान लेते हैं कुछ ने अप्लाई कर दिया यहां, ये एप्लीकेशन यहां भेजी इन्होंने, एप्लीकेशन कहां सेंड करी? अंडरराइटर्स के पास में। तो जो डायरेक्ट अंडरराइटर्स के पास में एप्लीकेशन आ जाती है उसको बोलते हैं मार्क्ड एप्लीकेशन, क्योंकि अंडरराइटर ने उसके ऊपर अपना स्टैंप लगा दिया कि ये हमारे पास आई एप्लीकेशन, ये हमारे पास आई एप्लीकेशन, ये हमारे पास आई, ये हमारे पास आई, तो मार्क, मार्क लगा दिया उसके पास, मार्का लगा दिया, ठीक है। इसको हिंदी में बोले चिन्हित, चिन्हित आवेदन। लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं, डायरेक्ट कंपनी में अप्लाई कर देते, डायरेक्ट कहां अप्लाई कर देते, कंपनी में एप्लीकेशन डाल देते हैं share खरीदने के लिए। कंपनी ने बोला इनको अप्लाई करो, नहीं, फिर भी कंपनी में अप्लाई कर दिया, तो उसको बोल देते हैं अनमार्क एप्लीकेशन, क्योंकि उसके ऊपर अंडरराइटर ने अपना मार्क नहीं लगाया, तो अनमार्क एप्लीकेशन, अचिन्हित आवेदन। लेकिन यहां पर तो 100% इन्होंने गारंटी ले ली ना कि हम इशू करवा देंगे, हाँ, तो अब अगर कुछ एप्लीकेशन अगर कंपनी के पास भी चली गई तो उसका भी बेनिफिट किसको मिलेगा, उसका भी बेनिफिट इनको मिलना चाहिए ना। तो वही हम देने की कोशिश कर रहे हैं कि डायरेक्ट कंपनी के पास चली गई तो क्या हो गया, अगर कंपनी के पास नहीं जाती तो यहां आ जाती, लोग तो इंटरेस्टेड है ना। तो जो कंपनी के पास में एप्लीकेशन जाती है उसको अनमार्क बोलते हैं, क्योंकि अंडरराइटर ने उसके ऊपर मार्क नहीं किया, लेकिन उसका बेनिफिट किसको मिलेगा, इनको ही मिलेगा। तो इसीलिए मैंने यहां क्या किया कि जितनी लायबिलिटी है उसमें से अनमार्क एप्लीकेशन पहले लेस कर दी सी, कि पहले अनमार्क लेस कर दो ताकि इनको बेनिफिट मिल जाए। फिर जितनी लायबिलिटी बचेगी उसमें से इन्होंने खुद ने कितना कितना इशू करवाया, और फिर लास्ट में ग्रॉस लायबिलिटी, नेट लायबिलिटी आ जाएगी। आया समझ में? बताओ, फिर क्वेश्चन पढ़ते हैं, एक बार यहां तक रिप्लाई करो। अब इसमें मार्क कितनी, अनमार्क कितनी, वो आपको क्वेश्चन में दिया हुआ होगा। मार्क कितनी, अनमार्क कितनी, वो कहां दिया होगा आपको, क्वेश्चन के अंदर दिया हुआ होगा। देखिए मैं बताता हूं, ये रहा मार्क तो साफ साफ दिया होता है, अनमार्क आपको कैलकुलेट करना होता है। ये देखो, ये देखो बेटा, ये देखो, एप्लीकेशन वर रिसीव्ड 90,000, टोटल एप्लीकेशन आई कितनी, 90,000।
टोटल एप्लीकेशन कितनी आई? नब्बे, नाइन्टी थाउजेंड टोटल एप्लीकेशन आई। ओके, अब इस टोटल नाइन्टी में से कुछ मार्क होगी, कुछ अनमार्क होगी, वो हमें पता करना होगा। टोटल इस नाइन्टी में से टोटल एप्लीकेशन कितनी आई? Ninety thousand. Total application received ninety thousand shares के। अब हमें इसमें पता करना है कि इसमें मार्क कितनी है और अनमार्क कितनी है, और अनमार्क कितनी है। अब दोनों में से एक चीज तो क्वेश्चन में दे रखी होगी ना, तभी तो हम अगर मार्क दे रखा है तो हम अनमार्क निकाल देंगे, अनमार्क दे रखा है तो मार्क निकाल देंगे। तो देखते हैं क्या दे रखा है। यहां देखिए लिखा हुआ है share out of which following were mark. Following मतलब निम्नलिखित चिन्हित है, ऊपर हिंदी में भी लिखा हुआ है। निम्नलिखित क्या है? चिन्हित आवेदन निम्नलिखित थे, चिन्हित आवेदन है, चिन्हित मतलब मार्क है। तो मार्क कितने कितने? राम के तीस, तीस थर्टी थाउजेंड, कृष्णा के पच्चीस हजार। तो देखो यहां, यहां आ जाओ, मार्क में राम जी के थर्टी, कृष्णा के twenty five shares, twenty five thousand shares. और शिव जी के कितनी एप्लीकेशन आई खुद के पास? सिक्सटीन थाउजेंड, और ब्रह्मा के पास नाइन थाउजेंड। शिव और ब्रह्मा सोलह हजार और ब्रह्मा के पास आई नाइन थाउजेंड। तो हम नहीं निकाल सकते total mark application, total marked application हम नहीं निकाल सकते, बिल्कुल निकाल सकते हैं। इनकी टोटल कर दो, ये सब मार्क हो गई। तो टोटल मार्क एप्लीकेशन आ गई यहां पर thirty plus twenty five plus sixteen thousand plus nine thousand, अस्सी हजार। तो बेटा अब कोई भी थर्ड क्लास का बच्चा भी बता देगा कि अनमार्क कितनी, टोटल एप्लीकेशन कितनी है नब्बे, उसमें से मार्क कितनी है अस्सी, तो अनमार्क कितनी? टोटल है नाइन्टी, उसमें से मार्क है अस्सी, तो अनमार्क कितनी बच गई? दस हजार। यानी कि दस हजार सीधी किसके पास चली गई? कंपनी के पास। तो यहां मैंने क्या लिया फॉर्मूला, टोटल एप्लीकेशन और उसमें से लेस कर दिया मार्क्ड एप्लीकेशन, तो मेरे पास क्या आ गई? अनमार्क। तो अनमार्क एप्लीकेशन कितनी? अनमार्क मतलब कंपनी के पास डायरेक्ट चली गई, कितनी? टेन थाउजेंड, दस हजार डायरेक्ट कंपनी के पास चली गई। तो उसका भी बेनिफिट किसको मिलेगा? इन सबको मिलेगा। ओके, तो दीजिए इन सबको, आइए दे देते हैं इन सबको।
यहां अनमार्क लेस करनी है, लेकिन किसको? दस हजार का फायदा, दस हजार एप्लीकेशन जो कंपनी के पास आई उसका फायदा अंडरराइटर को मिलेगा, ऐसा माना जाएगा वो अंडरराइटर के पास आई। बट टोटल टेन थाउजेंड तो पता चल गया, लेकिन इसमें से राम को फायदा कितना मिलेगा, कृष्ण को कितना मिलेगा, शिव को कितना मिलेगा, ब्रह्मा को कितना मिलेगा। टोटल अनमार्क तो आ गई, कितनी एप्लीकेशन है टोटल? टेन थाउजेंड। टोटल कितनी है? टेन थाउजेंड अनमार्क एप्लीकेशन। लेकिन इसको डिस्ट्रीब्यूट कैसे करूं, किस रेशियो में करूं? इस रेशियो में, जो ग्रॉस लायबिलिटी का रेशियो है ना उसमें, किस रेशियो में? ग्रॉस लायबिलिटी की रेशियो में। ग्रॉस लायबिलिटी का रेशियो देखो, जीरो से जीरो कट गए, क्या बच गया? चार तीन दो एक, तो रेशियो क्या हो गया? फोर थ्री टू वन। तो चार तीन दो एक के रेशियो में इस दस हजार को इनमें बांट देंगे, तो बिल्कुल सिंपल है, आएगा फोर थाउजेंड, थ्री थाउजेंड। BCom के स्टूडेंट को ये कैलकुलेशन तो आती होगी, ऐसा मेरा पूरा विश्वास है। टू थाउजेंड, वन थाउजेंड। ओके, तो यहां पर अब इसकी चालीस हजार लाइबिलिटी थी, लेकिन चार हजार इसको बेनिफिट मिल गया जो कंपनी के पास डायरेक्ट एप्लीकेशन गई, तो अब इसकी लाइबिलिटी छत्तीस हजार, इसकी लाइबिलिटी ट्वेंटी सेवन थाउजेंड, इसकी लाइबिलिटी एटीन थाउजेंड और इसकी लाइबिलिटी है share इशू कराने की नौ हजार, नौ हजार share इशू करवाने। ओके, यहां तक हम सब भेजो एक बार, फिर आगे बढ़ू मैं, लास्ट वाला पॉइंट है, फिर बताओ जी, फटाफट रिप्लाई करो। ओके गजेंद्र, ठीक है, आगे रिप्लाई। मनीष जोशी, सविता, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना? करवा दूं लास्ट में फाइनल? गजेंद्र का तो आ गया।
अब हम लेस कर देंगे मार्क एप्लीकेशन। मार्क मतलब जो इनके पास आई थी, इनके पास कितनी कितनी आई थी वो तो ये रही थर्टी, ट्वेंटी फाइव, सिक्सटीन और नौ हजार, ये डायरेक्ट इनके पास में आ गई थी, इसको मार्क बोलते हैं। तीस हजार, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, पच्चीस हजार और सोलह हजार और ब्रह्मा का नाइन थाउजेंड। ओके, अब देखो इनकी आ जाएगी नेट लायबिलिटी। इसको टोटल छत्तीस हजार इशू कराने थे, तीस हजार इशू करा पाया तो छह हजार खुद खरीदेगा, सिक्स थाउजेंड इसको खुद को share खरीदने पड़ेंगे। ट्वेंटी सेवन था, पच्चीस ही इशू करवा पाया तो ये दो हजार खुद खरीदेगा। अठारह हजार इशू करवाने थे, सोलह ही करा पाया तो दो हजार ये भी खुद खरीदेगा। नौ हजार इशू करवाने थे, नौ करवा दिए तो इसकी लायबिलिटी जीरो। टोटल देखिए छह सात आठ नौ दस, दस हजार ये खुद करेंगे, खरीदेंगे। नब्बे हजार एप्लीकेशन आई थी, दस खुद खरीदेंगे तो एक लाख इशू हो गए। आया?